Hey guys welcome to my channel Alka's healthy kitchen. आज Alka's Healthy kitchen में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ Arabi ke Gatte ki sabji. बहुत ही टेस्टी लगती है Arabi ke Gatte ki sabji. Rajasthan में तो गट्टे की सब्जी बहुत ज़्यादा फेमस है और ये अरबी के पत्तों से बनी हुई सब्जी है जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए बिना किसी देरी के इन्हें बनाना शुरू करते हैं। लेकिन प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाल बटन आपको दिख रहा होगा तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन को ऑल कर लें। अब सबसे पहले यहाँ पे मैंने पत्ते ले लिए हैं अरबी के, सात से आठ पत्ते हैं और इन्हें मैंने अच्छे से वॉश करके इस तरीके से कट कर लिया है। इस तरीके से बारीक कट किया है मैंने। और अब इसमें हम बेसन ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर मैंने एक कप बेसन ले लिया है, मीडियम साइज़ का भर के, एक कप से थोड़ा सा एक्स्ट्रा है। और चुटकी भर हल्दी डाल दी है, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच से थोड़ा कम सौंफ का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हींग, अजवाइन क्रश करके थोड़ी सी डाली है, बहुत कम डाली है मैंने अजवाइन, एक चौथाई चम्मच डाली है। नमक टेस्ट अनुसार थोड़ा सा ऑयल डाल के एक टाइट इसका डो तैयार कर लेंगे। एकदम से टाइट हमें लगाना है और पानी की ज़रूरत लगे तभी इसमें पानी मिक्स करें। मैंने बहुत ही दो से तीन चम्मच इसमें पानी ऐड किया है, मैंने ज़्यादा इसमें पानी ऐड नहीं किया है। और इस तरीके से मसलते हुए हम इसमें इसका डो तैयार करेंगे। अब मुझे ये पतला लग रहा था बैटर इसका, तो इसमें मैंने थोड़ा सा आटा और ऐड कर दिया है बेसन का। एक चम्मच, बड़ी वाली चम्मच भर के, बड़ा वाला जो स्पून होता है वो डाल डाल करके इस तरीके से मैंने टाइट डो इसका तैयार कर लिया है। हल्का सा ऑयल ऊपर से लगा देंगे, तेल लगा देंगे और हल्का सा लगाने के बाद इस तरीके से दोबारा आटे को अच्छे से स्मूथ चिकना इस तरीके से कर लेंगे और ये हमारा आटा तैयार है गट्टे बनने के लिए। अब इसकी मैंने चार लोई बना ली है, इसे मैंने डिवाइड कर दिया है चार भागों में। और थोड़ा सा चकले पे इस तरीके से ऑयल लगाएँगे नीचे और रोटी की तरह हम इसे बेल लेंगे। इस तरीके से बेलना है। और अब ये हमारी रोटी की तरह आटा हमारा बिल गया है इस तरीके से, ये देखिए। अब यहाँ पे हम एक स्टिक लेंगे, कोई भी आप लकड़ी कुछ भी जो भी आप आपके पास स्टिक है, आप चाहें तो इस तरीके से डायरेक्ट भी रोल कर सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा अच्छा टेस्ट चाहते हैं, जो फ्लेवर अंदर तक जाए, तो इस तरीके से कोई भी एक स्टिक ले लें, लकड़ी की, स्टील की, जो भी आपके पास है, और अंदर रखें, इस तरीके से उसे फोल्ड करते हुए चले जाएं। तो इससे क्या होगा, जब हम सब्ज़ी बनाएंगे तो अंदर तक उसका रेसा जाएगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी इस तरीके से। और अगर आप इस तरीके से नहीं बनाना चाहते तो आप डायरेक्ट भी फोल्ड कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़े टाइट हो जाएंगे।
अंदर से होल नहीं रहता है, फ्लेवर थोड़ा कम जा पाता है। तो इस तरीके से ही आप बनाएं, कोई भी स्टिक ले लें, रोटी इस तरीके से बेल लें, इस तरीके से चकले पे पेड़ा रखें और हल्के से हाथ से इसे इस तरीके से बेलते चले जाना है। और ये बिल के एकदम से तैयार है और स्टिक लेंगे इस तरीके से और बस फोल्ड करते हुए चले जाएंगे। तो जब हम इसकी सब्जी बनाएंगे तो पूरा अच्छे से रेसा इसके अंदर तक जाता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये देखिए अच्छे से इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे और बीच से कट करेंगे और साइड में रख देंगे। अब सारे गट्टे हमारे बनके तैयार हो गए हैं। अब मैंने पानी रख दिया था उबलने के लिए, पानी हमारा काफ़ी अच्छे से बॉयल हो चुका है। तो यहाँ पे क्या करना है, आप स्टीमर लें, आप चाहें तो डायरेक्ट पानी में भी डाल सकते हैं, वरना तो स्टीमर के ऊपर भी रख सकते हैं। तो मैं डायरेक्ट पानी में नहीं डाल रही हूँ, मैं डायरेक्ट इस तरीके से इसे स्टीम कर रही हूँ, भाप में स्टीम करूँगी। आप चाहें तो पानी में भी इसे डाल दें, लेकिन पानी में डालने से ये ज़्यादा चिपचिपे से हो जाते हैं, तो मैं इसे स्टीम में ही कर रही हूँ। स्टीम में अच्छे से पक जाएंगे ये। और ये देखिए तकरीबन दस मिनट हो गए हैं, हम इन्हें चेक कर लेंगे। मैंने यहाँ पे फोक ले लिया है, इसे चेक करेंगे। ये देखिए ये एकदम से बहुत अच्छा एकदम से क्लीन निकला है। तो इसका मतलब हमारे सारे गट्टे स्टीम होके तैयार हैं, पक के तैयार हैं। अगर आपके पास इस तरीके का स्टीमर नहीं है तो आप छलना भी ले सकते हैं, ऊपर रख दें चल्ली छलना जो भी हो, और इस तरीके से रोल इस इनके कट कर लेंगे इस तरीके से। और अगर कुछ भी नहीं है तो डायरेक्ट आप पानी में भी डाल सकते हैं, तब भी ये बहुत अच्छे बनते हैं। इस तरीके से हमें इन्हें कट कर लेना है। आप देख सकते हैं इनमें होल है अंदर छोटा छोटा। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है, दो चम्मच मैंने इसमें तेल डाल दिया है और इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे। हल्का सा करना है, ज़्यादा नहीं करना है। ये देखिए, आप चाहें इनमें थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लहसुन मिर्च की चटनी डाल करके ऐसे भी खाएंगे, ये तभी भी बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और अब हम सब्ज़ी बनाने की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पर मैंने यहाँ पे सरसों का तेल डाल दिया है और इसमें मैंने एक चम्मच जीरा, एक मीडियम साइज़ की प्याज, थोड़ा सा लहसुन कट करके, मैंने सभी कट करके डाला है, मैंने पेस्ट नहीं बनाया है। आप चाहें तो पेस्ट बना लें, लेकिन इस सब्ज़ी को इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। बहुत से लोग इसमें कर्ड भी डाल देते हैं, टमाटर भी डाल देते हैं। अगर आप खट्टा खाने के ज़्यादा, आपको खट्टा ज़्यादा पसंद है, ज़्यादा लाइक करते हैं, तो आप इसमें कर्ड या फिर टमाटर ऐड कर सकते हैं। लेकिन हम लोगों को ये इस तरीके से ज़्यादा पसंद है। मैं इसे इस तरीके से बनाना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, मुझे इस तरीके से ज़्यादा पसंद है। खटाई इसमें मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती। तो अगर आप खट्टा खाना पसंद करते हैं तो इसमें कर्ड इस टाइम पे कर्ड ऐड कर दें।
और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची डाली है। अगर आप खट्टा खाना पसंद करते हैं तो मसाले डालने के बाद इसमें कर्ड या फिर टमाटर ऐड कर सकते हैं। अगर टमाटर डालने हैं तो पहले डाल दें, जब प्याज भुन जाए उसके बाद टमाटर ऐड कर दें, फिर उसके बाद मसाले डाल दें। मसाले भी मैंने बस सिंपल डाले हैं, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, हरा हल्दी और नमक। अब पानी डाल के डेढ़ गिलास मैंने इसमें पानी डाल दिया था, एकदम से गर्म पानी डाला है मैंने। और अपने गट्टे डाल के हम इन्हें पाँच मिनट तक पकने देंगे और हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। और ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, परफेक्ट हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। मैंने यहाँ पे फ्लेम बंद कर दी है। और अगर आप इसमें कर्ड ऐड करना चाहते हैं तो जब मसाले डालें, मसाले भुनने के बाद उसमें कर्ड ऐड कर दें आधा कटोरी। और ये देखिए मैं सर्विंग के लिए इसे निकाल रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है इस तरीके से अगर आप बना करके देखेंगे, टेस्ट करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और ये देखिए परफेक्ट हमारे Arabi ke Gatte ki sabji बनके तैयार है। अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ Alka's Healthy kitchen में। तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you, bye bye.